नमस्कार दोस्तों, RO TechnicalXperts में आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, ये एक RO Repair हो रहा है और ये RO जो है Aqua DIGI cabinet में एक RO assemble किया गया एक RO है और इसका स्टोरेज टैंक आप देख सकते हैं नीचे की तरफ रहता है और इसके सारे फिल्टर्स ऊपर वाले पोर्शन में रहते हैं। ये इस टाइप से इसका फ्रंट पैनल रहता है। तो इसके बेसिकली जो हमारे सर्विस इंजीनियर हैं, इन्होंने जो सर्विस की जो वीडियो बनाई है, इसमें बेसिकली कुछ आपको बताना चाहते थे। कई बार इस RO के लिए हमारे पास कमेंट्स आए हैं कि इसका टैंक निकालने में बहुत दिक्कत आती है। तो इसके फिल्टर्स तो इजीली चेंज हो जाते हैं, ये देखिए इसका फ्लोट है, लेकिन जब टैंक निकालते हैं तो टैंक हमें थोड़ा ध्यान से निकालना होता है। कई बार डायरेक्ट जो है क्लाइंट इसका टैंक निकालने की कोशिश करते हैं तो वो डायरेक्ट ही इसके टैप से पकड़ के इसको खींच लेते हैं, लेकिन अगर ऐसे खींचते हैं तो वो हमारे फ्लोट को नुकसान होता है और फ्लोट या तो टूट जाता है या उसका जो स्विच है वो हिल जाता है। तो ये गलती आपको नहीं करनी कभी भी। अगर टैंक निकालते हैं तो अभी आपको बताएँगे किस टाइप से टैंक निकालना है और लगाना है। ये देखिए, ये इसका टैंक रहता है, लगभग छः सात लीटर का स्टोरेज टैंक रहता है। और जैसे कि इसमें कुछ दो तीन महीने बाद अगर इसकी क्लीनिंग करने की अगर आप सोचते हैं तो आपको बताएँगे कैसे इसका टैंक खोलना है। बेसिकली अब इसके जो फिल्टर्स वगैरह चेंज हो रहे हैं, इसका एल्कलाइन फिल्टर वगैरह, ये इसका सेडिमेंट फिल्टर आप देख सकते हैं कितना बुरा हाल है इसका। एल्कलाइन फिल्टर को पहले थोड़ा फ्लश कर लेना चाहिए, उसके बाद ही हमें एल्कलाइन फिल्टर को लगाना चाहिए। ये इसकी नोज़ल टूट गई है और इसे निकालना होगा। नोज़ल टूट जाती है तो उसे कैसे निकाला जाता है, इसकी टेक्निक क्या रहती है, हमने ऑलरेडी अपने चैनल पे डाली हुई है, आप देख सकते हैं। कभी आपको भी ऐसी कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़े तो। ये देखिए पुराना एल्कलाइन निकल गया है और ये इसकी जगह नया एल्कलाइन लगाया जा रहा है इसमें। तो आपको भी कभी फिल्टर्स वगैरह चेंज करने पड़े तो आप इस टाइप से फिल्टर्स चेंज कर सकते हैं। ये देखिए, ये कार्बन फिल्टर को भी फ्लश किया जा रहा है। कार्बन फिल्टर भी अगर आप लगाते हैं तो उसे फ्लश ज़रूर कर लें लगाने से पहले, नहीं तो हमारे मेम्ब्रेन और ये मेन जो हमारा एसवी रहता है उसको नुकसान पहुंचता है। ये देखिए एल्कलाइन फिट हो गया। नोजल्स वगैरह लगाते समय ध्यान रखना है कि लीकेज कोई नहीं आनी चाहिए, क्योंकि लीकेज आती है तो पार्ट्स ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। जैसे अब देखिए ये टैंक मान लो साफ़ हो गया, तो इसे लगाने के लिए आप हमें डायरेक्ट ही ऐसे नहीं लगा देना, इसे थोड़ा सा टेढ़ा करना है, नीचे झुका के बैक वाला पोर्शन, देन उसके बाद इसे इंसर्ट कर देना जैसा आपने हमें देखा करते हुए। उसके बाद इसे फिट कर लेना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी और ये जानकारी अगर आपको पसंद आती है, ये देखिए फिट हो चुका है, तो हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे टेक्निक आपको बताते रहेंगे कैसे RO को हैंडल किया जाता है, किसी भी ब्रांड के RO को कैसे Repair किया जाता है, कोई प्रॉब्लम आती है तो उसमें क्या पार्ट्स की दिक्कत रहती है।
बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। देखिए अब इसे चेक किया जा रहा है, पहले थोड़ा पानी निकाला जाएगा, देन उसके बाद इसे एफ आर कनेक्ट किया जाएगा। बेसिकली ये जो कैबिनेट है एक्वा डिगी कैबिनेट में ये RO एक बनाया गया है, असेंबल्ड RO है बेसिकली। इसमें फीचर सारे दिए हैं, R O, U V, U F, T D S. ये देखिए फ्रंट पैनल इस टाइप से लगने के बाद कितनी बेहतरीन लुक इसकी आती है। और इस समय इसके अंदर पानी फिल हो रहा है, ड्रेन पानी निकल रहा है। कभी आपको भी ऐसा RO Repair करना पड़े या सर्विस करने पड़े, फिल्टर चेंज करने पड़े, तो आप इस टाइप से कर सकते हैं जैसे हमने आपको दिखाया। सबसे बड़ी बात है टैंक का जरूर ध्यान रखना है।